नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ईडी की हिरासत में हैं। एक के बाद एक केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। कोर्ट से भी राहत मिलती नहीं दिख रही। शराब घोटाला मामले में कल केजरीवाल को दिल्ली हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली। कोर्ट ने केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ ईडी को जवाब दाखिल करने के लिए 2 अप्रैल तक का समय दिया। अगली सुनवाई अब 3 अप्रैल को होगी। वहीं आज केजरीवाल की ईडी हिरासत खत्म हो रही है। इतना ही नहीं, ईडी की कस्टडी से दिल्ली सरकार चलाने के खिलाफ कल पीआईएल दायर की गई, जिस पर आज सुनवाई होनी है, आज फैसला आना है। लेकिन आज केजरीवाल के खिलाफ इस पर फैसला क्या आएगा, ये भी देखने वाली बात होगी। ऐसे में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आज एक के बाद एक कई मामले में सुनवाई होने वाली है, क्या होगा?
देखिए, मुझे तो ये कहना पड़ेगा कि केजरीवाल ने सिंघवी साहब को रखकर कल एक ऐसा जाल बुना था
हम्म,
कि जैसे होता है ना कि बहुत मैच्योर्ड शिकारी भी जाल में पंछी को पकड़ लेता है और अचानक में उसमें से कोई एक ऐसा शातिर किस्म का पंछी परिंदा वो चुपके से निकल भागता है।
हम्म,
कल वैसी तैयारी थी, सीधे ईडी की हिरासत और गिरफ्तारी को ही इलीगल साबित करने के लिए जद्दोजहद दो ढाई घंटे तक कौन कौन सा कानून, कौन कौन सा फिलॉसफी सिंघवी साहब हाईकोर्ट में देते रहे।
हम्म,
ईडी वाले ने बस एक काम कहा कि जो भी फैसला दीजिएगा हमें बिना सुने नहीं दीजिएगा। स्ट्रेटजी क्या थी? स्ट्रेटजी साफ थी कि बिना किसी सुनवाई के उनको कल रिलीफ दे दिया जाए, वो जेल से बाहर निकले।
हम्म,
हड़बड़ाहट क्यों? क्योंकि चीजें अब केजरीवाल के बिल्कुल नजदीक आ रही। वो तो कहते हैं ना सिकंजा, वो बिल्कुल कस चुका है।
हम्म,
आज आखिरी दिन है, आज आखिरी दिन है केजरीवाल के तमाम डिंगबाजी का, जितना उसको जो करना था आज आखिरी दिन है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि कल दिल्ली हाईकोर्ट से उनको कोई राहत नहीं मिली। मोस्ट प्रोबेबली दो तारीख तीन तारीख का इंतजार हाईकोर्ट के नहीं करने वाले, ये सुप्रीम कोर्ट फिर जाएंगे, वही बात। लेकिन कोई हासिल कुछ नहीं होने वाला। ये ओपन एंड शट केस है। दारू का घोटाला हुआ हुआ, आपने कार्टेल बनाने के लिए उस तरह के कानून बनाए बनाए, चोरी पकड़ी गई तो आपने कानून को हटाया हटाया, फिर क्या बच गया? बाकी चीज तो प्राइवेट प्लेयर्स को एंट्री दी, हाँ दी, पांच परसेंट से बारह परसेंट कर दिया कमीशन, हाँ किया। शराब के बोतल के ऊपर जो पहले रिटेल शॉप वाले को तीस रुपए का मुनाफा होता था, आपने तीन सौ बिरासी, तीन सौ तिरपन रुपए पर बोतल फायदा पहुंचाया पहुंचाया। पैसा कहां गया भाई? ये ओपन एंड शट केस है। तो तमाम ये तिकड़मबाजी कि बिना ईडी के सुने हुए फैसला आ जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, खैर कोई बात नहीं। आज तो बड़ा फैसला होना है, जेल से चलेगी सरकार। हाँ, हाईकोर्ट ने में कल पीआईएल गया, हाईकोर्ट ने कहा आज ही सुनते हैं। सारी दुनिया ये जानना चाहती कि भाई क्या जेल से सरकार चल सकती है? अरे नहीं चल सकती। दिमाग में भूसा भर गया है क्या लोगों के? जेल से गैंग्स चलते हैं, ड्रग कार्टेल चलता है। जाइए वो देखिए नेटफ्लिक्स पे है पैब्लो एस्कोबार का की कहानी, जेल से ही पूरा साम्राज्य चलाता है। एक केजरीवाल जेल से चलाएंगे सरकार। भाई कोई मर्यादा है देश का? और आज तुम करोगे, वो कल फिर वहां जेल में बोलेगा आप शपथ दिलाओ, हमने तो बेकारी चंपे बाबू को बना दिया मुख्यमंत्री।
हम्म जी।
हेमंत सोरेन कहेगा कि भाई हमको भी अब शपथ लेना है, बहुमत हमारे पास है, हम चुने हुए मुख्यमंत्री हैं।
हम भी चलाएंगे।
यह माने एनआरकी चल रहा है क्या? और मैं देख रहा हूं मूर्खों की तरह अपने आप को पत्रकार कहने वाले लोग इसको भी समर्थन कर रहे हैं। अरे चुल्लू और पानी में डूब जाओ, दलाली करने के लिए और भी समय आएगा। कुछ चीजें ऐसी होती है कि जो प्राइमा फेसी दिखते ही लगता है ये गलत है। दिल्ली के जो बाहर लोग हैं उनको ज्यादा ही ज्ञान हो गया है। शराब की बोतल एक के बाद एक फ्री, तीस रुपए के जगह साढ़े तीन सौ रुपए मुनाफा पहुंचा रहे हो, पांच परसेंट की जगह बारह परसेंट जो है होलसेलर्स को जो है आपने डिस्ट्रीब्यूटर्स का जो है उसका ये कर दिया, प्राइवेटाइज कर दिया, और उसके बाद ये कह रहे हो कि भाई हम तो कट्टर ईमानदार हैं। तो आज दिल्ली हाईकोर्ट में यह फैसला होगा कि जेल से सरकार चल सकती है, नहीं चल सकती, नहीं चल सकती, नहीं चल सकती। कोई कानून इसके आड़े नहीं आएगा कि इसको इस्तीफा देना होगा। अब इस्तीफा देगा तो क्या होगा? तो दो ट्रेलर आ गया भाभी जी का। तो जो लोग केजरीवाल को महान डेमोक्रेटिक लीडर मान रहे थे, आईने के सामने खड़े होना, मुंह पे कालिक पोत लेना। Please welcome Rabri Devi number two. इसीलिए सपोर्ट कर रहे थे तुम लोग केजरीवाल को। व्यवस्था परिवर्तन करेगा ये, पत्नी को बनाएगा। क्यों? बाकी किसी पे भरोसा ही नहीं है। बाकी कोई बनेगा सारे राज जान जाएगा, सारे राज जान जाएगा। तो वो दो रीजन से पत्नी को बनाएगा। एक, पार्टी का भी कमांड अपने हाथ में, सरकार का भी कमांड अपने हाथ में, और इतने शौक से जो इसने शीश महल बनाया है, सुनीता भाभी का तो कलेजा कट जाएगा अगर उनको बाहर निकाला गया तो तबीयत खराब हो जाएगी, सहन ही नहीं कर पाएंगे ये लोग, हैं। तो वो आज बहुत ही क्रूशियल फैसला है।
हम्म।
दूसरा, हिरासत खत्म हो रही है तो उनको फिर भेजा जाएगा, और भेजा जाएगा तो उसी में सुनीता भाभी ने कहा कि कल हमारे पति कोई बहुत बड़ा खुलासा करने जा रहे हैं।
हम्म।
यही नहीं कहा था कल, है मतलब आज जो है बहुत बड़ा खुलासा करेंगे।
हम्म। जी।
तो क्या एटम बम रखे हुए थे अपने पास जिसका तुमने इस्तेमाल नहीं किया जब मनीष सिसोदिया जेल गया? तब तो रो रहे थे, I miss you Manish uncle, जबरदस्ती बच्चों से लिखवा रहे थे, कैंपेन चला रहे थे, रो रहे थे कि मेरा मनीष जेल चला गया। एक कम ड्रामा नहीं है इन लोगों को। देखिए एक बात मैं बताऊं, they have learn so much from this dirty politics कि सरकार के बाहर चले जाएंगे, टीवी सीरियल वाले सब जो है बुला लेंगे इसको, पूरा गैंग को, आतिशी मार लेना, ये SaurabBharadwaj, kejriwal, अब तो भाभी जी भी लाइन में लग गई हैं। She is such a fine actress, training सबको दी जा रही है।
Training दी जा रही है।
तो ये जो पूरा खेल जो इसने रचा
हम्म।
वो कल फिर चला जाएगा उधर हिरासत में। तो हिरासत तो मिलना ही है, क्योंकि अब हाईकोर्ट भी बोल रही है भाई तीन तारीख को सुनेंगे, मतलब हाईकोर्ट ने भी प्राइम फेसी मान लिया कि भाई इसको फिर से हिरासत में भेजो। और ये हिरासत में रुकना नहीं चाहता, कारण सवाल से ये परेशान हो गया है, जवाब नहीं दे रहा, यादाश्त जा रही है। भाई देखिए, सबसे पहले तो सबका एक ही सिस्टम है। जब ये मनी लॉन्ड्रिंग के केस में ये कट्टर ईमानदार जो केजरीवाल भारत रत्न दिलवा रहा था, नोबेल प्राइज दिलवा रहा था, है MohallaClinic के जन्मदाता सत्येंद्र जैन फ्रॉड, तो जब उससे ईडी वाले पूछते थे ना, तो वो कहता था मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है। अरे तुम कंपनी में शेयर होल्डर हो, तुम्हारा पूरा खानदान उस कंपनी में है, फर्जी कंपनी था, शेल कंपनी, कलकत्ता में रजिस्टर्ड, करोड़ों रुपए का लेन देन इधर उधर से हो रहा है। सवाल पूछा था मैंने कि भाई याददाश्त नहीं, मुझे याद नहीं है कुछ। भाई क्यों याद नहीं है? तो बोला था कि मुझे कोरोना हो गया है, कोरोना की वजह से मुझे मेरी याददाश्त चली गई है।
हम्म।
केजरीवाल भी बोल रहे हैं याद नहीं है,
तबीयत खराब हो रही है।
आज दो तीन घंटे के बाद साढ़े दस ग्यारह बजे जब कोर्ट पहुंचेगा आप देखिएगा वो बोलेगा कि तबीयत खराब है।
हम्म।
कल भाभी जी ने हिंट कर ही दिया था। अरे भाई ब्लड शुगर ऊपर नीचे होता रहता है, कोई जीवन में कौन सी बड़ी बात है। ब्लड शुगर को हम लोग का भी ऊपर नीचे होता रहता है भाई। आप उम्र एक हो जाता है, प्लस फिफ्टी प्लस हो जाते हैं तो उसके बाद तो ये सारी चीज़ें होती ही होती। कौन सी चीज़ें है, पचपन साल की उम्र है आपकी। तो आज केजरीवाल के लिए करो या मरो, और ये जो दो डिसीजन है, एक एक्सटेंशन वाला और दूसरा इस्तीफे वाला, फैसला अगर केजरीवाल के खिलाफ चला गया, आज की तारीख आम आदमी पार्टी की मौत की शुरुआत की तारीख घोषित हो जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को कोर्ट से झटके पर झटके लग रहे हैं, कहीं से राहत मिलती नहीं दिख रही। इस बीच केजरीवाल ईडी हिरासत से भी सरकार चलाने की जिद पर अड़े हुए हैं। हालांकि ये पॉसिबल नहीं है, उनको भी पता है। वहीं आज केजरीवाल के खिलाफ पीआईएल पर सुनवाई होनी है, जिसके बाद केजरीवाल की जीत खत्म होने की बात कही जा रही है। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।